मेरी गुडिया क्या कर रहे हैं आप मेरा बच्चा में के साथ केल रहे हैं तृती कहाँ है छोटी सी में मेरे बच्चे की है ओरी मैया इसे आप प्यार कर रह रहे और रिम्शा पाउट कैसे बनाती है पाउट बनाके दिखाओ जल्दी से एसी प्यार कर रहे है आप अपनी मैं को इतना सारा प्यार ओरी मैया इतना प्यार करते है आप अपनी मैं से हैं गुड़े मेरी शेहजादी इतना प्यार करती है अपनी मैं यूट्यूब फैमिली कैसे आप आप सब अच्छे होंगे और आप लोगों की दुआओं से हम भी अलहमदुलिला बहुत अच्छे हैं आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं कुछ दिन पहले मैंने आप से एक एप के बारे में बात करी थी जिसका नाम शोपी है जिससे मैंने अपनी आई शेट्स और लिप स्टार्ट करते हैं यह वाला पार्सल खोलती है देखती हूं इसमें क्या है अचा इस पर मैंने लैक्मे का काजल मंगवाया है इसकी एमर्पी 180 है लेकिन यह मुझे शोपीस है सिफ 37 रुपीस का पढ़ा है अब मैं अपना दूसरा खोलती है शोपी आप पर बहुत अच्छी डीन चल रही है आप भी एक बार जाके शोपिंग जरूर करी सबसे अच्छी सैप की बात इस पर डिलिवरी चार्जिस नहीं है और देखिए यह सब समान मुझे यह मैंने एडियस का एक और काजल मंगवाया है एक लैक मे का एक और काजल यह मुझे लिप बम पढ़ा है क्रेजी लिप्स का और यह लैक मे 925 CC क्रीम यह चारो समान सिफ मुझे 75 रुपीस में पढ़े हैं अगर इने में मार्केट से लेने जाओं तो यह मुझे अच्छे 12 रुपीस का पढ़ा है जो मार्केट से मुझे अराम से 400 रुपी पर इस एप पे जाके शॉपिंग करें मैं इस एप का लिंक डिस्क्रिप्शन बाक से मुझे कितने कम प्राइज में प्रोडेक्ट्स कर रहे हैं तो एक और मैं आपसे बात बताना चाहूंगी यह स्पॉंस आज कशफ गाजर का हलवा बनाने वाली हैं तो उसके बारे में देखते हैं जाके कि कशफ के इस तरीके से गाजर का हलवा बना रही है उसकी रेसिपी भी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी तो चलिए कशफ से गाजर के हलवे की रेसिपी पोस्ते हैं कशफ बताओ तुम बना रही है कि तो किलो गाजर का हल्वा बना रही हैया मतलब देड़ किलो गाजर को गिसना बोलते हैं आप लोग क्या बोलते मुझे कमेंट करके जरूर बताना तो आप कशभ से पूंसते वह आगे क्या करेगी कशो बताओ कितनी चम्मच घी लोगी तीन ठीक है अच्छा तो तुम डेड़ किलो गाजर में तीन चम्मच देशी घी ले रही हो ठीक है गैस जला ली है वैसे सर्दियों में बहुत टेस्टी लगता है कुछ मीठा खाने को दिल करें तो गाज गी गर्म हो गया है अब इसमें जिसी वही गाजर एड़ की जा रही है अब यह कितनी देर तक कशक पकाई जाएंगी जब तक गल नहीं जाकती है अच्छा पूरी गलाओ की तुम इने नहीं पर बाद में दूद के साथ तीनी है मतलब आधी तुम इने गला लो की उसके बा चीन से चार या चार से पांच बंटे दूद एड़ कर रही है उसके बाद यह और धीमियाच पर दस से पंदर मिनट तक पके तक है इसमारी गाजर गल चुगी है तेरा इसमें कटोरी चीनी डाल रही है और चीनी यह साथ साथ दो चम्मच घी अब इसे हम और पकने देंगे इसके अंदर हमने पांच बंटी दूद एड़ कर रहा था और दो कटोरी चीनी आड़ करी थी चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिन कर ले उसके बाद इसे इतना पका लें ताकि दूद और चीनी अच्छे से सूख जाया फिर इसके लाइची पाउडर डालने हैं और खोया और इसके अंदर घी में फ्राइब करके डाओं आपको जो खाने हो उसके अकॉर्डिंग आप इसके अंदर डाल कर और फिर आपको यहीं एंड करूंगी फिर मिलूंगी आपके साथ एक नए व्लोग के लिए कि तब तक अपना करें और हमारे चैनल को सबस्काइब करें और देखिए उधर से रिम्षा भी बोल रही है रिम्षा बाए करो सबको बाए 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 बाए